आज मैं आपके साथ पालक छोले की रेसेपी शेयर करूँगी तो चलिए रेसेपी स्टार्ट करते हैं पालक छोले बनाने के लिए एक कप काबुली चने को रात को ही मैंने पानी में भीगोने के लिए रख दिया था तो देखिए बहुत बढ़ी से फूल चुके हैं अब हमने एकêmes कूकर लेना है और चैनों को हमने कूकर में डाल देना है और चैने का जो पानी है उसे मैंने भाटा लिया है क्यूंकि इसमें हम फ्रेश पानी एड़ करेंगे तो पानी इतना डालेंगे कि जो चैने हैं वो अच्छे से पानी में डूब जाएं तो मैंने यहां पे टोटल तीन कब पानी डाल दिया है अब हम इसमें एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पौडर दो तेज पत्ता डाल देते हैं तेज पत्ते का फ्लेवर इसमें बहुत बढ़िया आता है तो जरूर डालें छे काली मिर्श डालेंगे और चार लॉंग डाल देते हैं और दो हरी इलैची और एक टुकड़ा हम इसमें डाल चीनी का डाल देंगे और एक बड़ी इलैची भी डाल देते हैं तो इतने ही मसालों का हम यूज करेंगे अब हमने कूकर में धक्कन लगा लेना है और धक्कन लगा के हमने फुल फ्लेम पे इसमें 8 से 9 विसल आने देनी है तो देखिए 9 विसल आने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया था और अब इसकी जो स्टीम है वो भी निकल चुकी है और चने बहुत ही बढ़िया से कुक हुए है तो चली मैं आपको दिखाती हूँ तो देखिए चने बहुत ही बढ़िया से सॉफ्ट हो गए है बस इस तरीके से बढ़िया से चनों को पका लेना है अब चनों में हमने जो खड़े मसाले एड़ किये हैं जैसे कि तेज़ पत्ता, दाल चिनी और बड़ी इलैची इनको हम हटा लेते हैं इसी के साथ मैंने 300 ग्राम पालग लिया है पालग को 4-5 पानी में बहुत बड़िया से वाश करके लिया है तो चलिए अब हम इसे बलांच कर लेते हैं पालग को बलांच करने के लिए 1 लीटर पानी को मैंने अच्छे से गरम कर लिया है इसमें हम एक छोटी चमच शूगर एड़ करेंगे शूगर के साथ ही हम इसमें एक छोटी चमच नमक भी एड़ कर लेते हैं इससे क्या होता है कि जो पालक का खारा पन होता है वो सारा खतम हो जाता है तो जुरूर डाले अब हमने शूगर को और नमक को पानी में अच्छे से गुल जाने देना है फिर हम इसमें पालक एड़ कर देते हैं अब पालक को पानी में अच्छे से डुबो लेंगे और तीन से चार मिंट फुल फ्लेम पे हमने पालक को इसमें पका लेना है बहुत जादा नहीं पकाएंगे तो देखिए पालक काफी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है अब हम इसे थोड़ा सा पलट देते हैं ताकि ये दोनों साइड से अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तो देखिए चार मिंट के बाद पालक बहुत बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे एक बाउल में निकाल देते हैं एक बाउल में मैंने चिल्ड वाटर लिया है इसमें आइस क्यूब भी डाले हुए हैं बस इसमें ही हम पालक को डाल देंगे इस से पालक का कुकिंग प्रोसेस रुख जाएगा और इसमें बहुत ही बढ़िया कलर आएगा एकदम ग्रीन तो देखिए पालक में बहुत ही बढ़िया ग्रीन कलर आया है तो अब हमने इसे ग्राइंड कर लेना है तो इसके लिए हम इसे एक ग्राइंग जार में डाल देते हैं तो देखिए मैंने पालग डाल दिया है इसी के साथ हम इसमें दो हरी मिर्च भी डाल देते हैं और अब हमने इन्हें दरदरासा ग्राइंड कर लेना है तो देखिए मैंने पालग को बहुत ही बढ़िया से ग्राइंड कर लिया है अब हमने एक कड़ाई लेनी है और कड़ाई में हम दो बढ़े चमच के करीब तेल एड़ करेंगे तो देखिए मैंने तेल भी एड़ कर लिया है अब हमने तेल को अच्छे से गरम होने देना है और गरम होते ही एक छोटी चमच जीरा डाल देंगे जीरे को बढ़िया से तड़कने देते हैं जीरे के तड़कते ही हम इसमें प्याज एड़ कर देते हैं तो देखिए मैंने इसमें प्याज भी डाल दी है थोड़ा सा इसे चला लेंगे अब यहीं पे हम एक सूखी लाल मिर्च भी डाल देते हैं अब हमने प्याज को मीडियम फ्लेम पे तब तक पकाना है जब तक कि ये अच्छे से सुनेरी ना हो जाए तो देखिए प्याज हमारी बहुत बढ़िया से सुनेरी हो चुकी है अब इसमें आदी चोटी चम्मच हल्दी डालेंगे एक चोटी चम्मच धनिया पौडर एक चोटी चम्मच कश्मेरी लाल मिर्च पौडर एक चोटी चम्मच रोस्टिड कसूरी मेथी और एक चोटी चम् टमाटर दो मीडियम साइज के टमाटर को मैंने कद्दू कस करके लिया है डाल देंगे अब टमाटर को भी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और mix करने के बाद अब हम इसमें नमक एड़ करेंगे तो देखिए मैंने यहां पर taste के according नमक डाल दिया है अब इसमें अदरक लसुन और हरी मिर्च का paste भी डाल देंगे लगबग एक चमज के करीब अब इसे भी अच्छे से mix कर लेते हैं तीन मिंट कवर करके इसे पका लेंगे तीन मिंट के बाद डक्कन को हटा लेते हैं तो देखिए हमारे जो टमाटर है बहुत ही बढ़िया से पक चुके हैं मसाले भी बहुत बढ़िया से भुन गे हैं ओल बिल्कुल सेपरेट हो रखा है तो अब क्या करना है अब हमने इसमें पालग का जो हमने पेस्ट त्यार किया था वो डाल देना है इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो देखे मैंने पालग को बहुत बढ़िया से मिक्स कर लिया है और जार में पानी डाल के जितना भी पालग लगा हुआ है वो भी निकाल देते है अब हमने पालग को बढ़िया से उबाल आने तक पका लेना है अब हमने पालग को तब तक पकाना है जब तक कि इसमें अच्छे से उबाल ना आ जाए तो देखिए पालग में बहुत बढ़िया से उबाल आ चुका है अब हम इसमें चने एड़ कर देते हैं अब चनों को भी पालग के साथ बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें हम एक कप गरम पानी एड़ कर लेते हैं तो देखे मैंने यहाँ पर पानी भी डाल दिया है अब हम इसे कवर कर लेंगे और 10 मिंट हमने इसे कवर करके कुक करना है और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे 10 मिंट के बाद डकन को हटा लेते हैं तो देखे बहुत ही बढ़िया हमारे पालक छोले बनके त्यार हुए है इसकी ग्रेवी आपको थोड़ी सी पतली ही रखनी है क्यूंकि जैसे ही आप गैस बंद कर दोगे 5-10 मिंट के बाद ये काफी गाड़ी हो जाएगी तो देखे बहुत ही बढ़िया बने है अब आपने क्या करना है कि कर्ची की बैक साइड से हलका सा चनों को प्रेस करना है इससे ग्रेवी थोड़ी सी गाड़ी हो जाएगी बहुत ही बढ़िया लगती है एकदम लटबटी सी तो इस तरीके से जरूर करें अब हम इसमें बहुत बढ़िया आता है अब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो देखिए हमारे पालक छोले सर्फ करने के लिए बिल्कुल रेडी है बहुत ही जादा स्वादिष्ट बनते हैं तो आप इन्हें एक बाद जरूर बनाएं तो चलिए इन्हें सर्फ कर लेते हैं तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें मिलते हैं एक नई रेसिपी में तब तक के लिए बाइबाइ फ्रेंड्स